Hello everyone, T.U.S.L. के ऐसे सभी student जिन्होंने इस सालिया नहीं 22 में S.L. में admission लिया है उनकी लगतारी क्वेरी आ हरी है कि हमारी जो classes हैं वो कब से start होंगी, हमारी जो books हैं वो कब मिलेंगी इसके अलबाद जो classes हैं हमारी वो online होंगी या फिर classes हमारी offline होंगी इसके लावा जो हमारा college है वो किस तरह से हमें मिलेगा इस तरह की बहुत सारी queries students किया रही है तो इन सभी queries comments वीडियो में discuss करने वाले है सबसे पहले देखो SL में अब दो प्रगार के courses होते हैं एक तो होते हैं आपके professional courses और दूसरे होते हैं आपके जो traditional courses आ रहे हैं जैसे BA program, BCom program, BCom honors, BA honors इस तरह के अब जो यह professional courses है यानि MBA हो गया BBA, BMS इसके लावा जो library वाले courses है उनके लिए एक orientation program हो रहा है 17 दिसंबर को और इसके ओपर मैंने एक अलग से वीडियो बना दी है इसी के अंजर आपको study material बे distribute किया जाएगा और जो आपके classes का schedule होगा वो भी आपको इसी orientation program के अंजर आपको बताया जाएगा तो जो professional courses है उनके लिए तो 17 दिसंबर को यह सारी information उनको दे दी जाएगी इसके अलाबा जो traditional courses है BA honors हो गया, BCom honors हो गया, BA program, BCom program दिसंबर के आसपास भी जो आपकी classes है, वो इस्टार्ट हो जाएगा अब यह जो classes होंगी आपकी online होंगी या फिर offline होंगी तो देखो अभी due के अंदर exam चल रहे हो और यह exam जो है Sunday वो भी हो रहे है तो अभी बहुत से बहुत ही कम स्पेस है जहां पर आगर आपकी physical classes, offline classes भी करवाई जाएं तो most early chances यह ही है कि आपकी जो classes अभी online mode में start की जाएंगी और बाद में हो सकता है कि आपकी कुछ classes जो आपको offline mode में भी दी जाएं अभी के लिए उम्मीद है यह कि जो first semester के जितने भी courses है उन सब की जो classes है वो online mode में ही start की जाएंगी अभी classes कब से start होंगी तो approximately आप मान के चलेंगी की 20 December के आसपास से हो सकता है कि आपकी classes जो ने start कर दी जाएं अब यह classes का आपको पता कैसे चलेगा तो देखो आपका जो mobile phone होगा उस पर आपको मैसेज आजाएगा कि आपकी जो online classes से start होंगी इसके लाव आप website पर भी information होगी और अगर आपने चैनल को सब्स्राइब कर रहा है तो आपको सारी information मिलती रही कोई आपको दिक्कत वहाँ पे नहीं होने वाली है आप चाहने तो जो टेलिग्राम चैनल को भी आप जो आप ज कोई अलग से कॉलेज आपको नहीं मिलता है जो आपकी classes होती है उन classes को अटेंड करने के लिए आपको एक सेंटर दिया जाता है अब क्यूंकि हो सकता है आपकी classes अभी online mode में start हो तो अभी आपको कोई भी college अलॉट नहीं किया जाएगा जब आपकी offline mode में classes start होंगी तब आप को उस college का message आदाएगा और वह college आपको permanently नहीं मिलता है आपको इसे classes attend करने के लिए वह college आपको अलॉट के जाएगा होग सकता है कि आपको कोई अलग college मिल जाए ठीक है तो यह आपको धन में रखना है इसके अलावा study material की बास करें तो देखो study material अभी तक प्रेंट नहीं को option मिलेगा इसमें आप जाएंगे तो यहां पर आप देखेंगे यूजी course structure का और जो प्रॉस्ट्रक्टर्स है उसका option यहां पर आ रहा है लेकिन अभी भी कोई study material का option नहीं आ रहा है तो most early यहां पर यह और option यहां पर आ जाएगा study material का वहां से आप डाउनलोड कर पाएं नहीं है इस साल से जो new course introduced के अगया है डियू के इंतर चार साल का उसका जो course है वह अभी आप उसका जो study material है वह अभी website पे अपलोड होना बाकि है तो पहले website पे अपलोड होगा उसके बाद आपको hard copy में distribute किया जाएगा अब दुबारा question आएगा कि distribution कभ स्टार्ट हो रहा ह है वहाँ पर आपको इसके regarding information मिलेगी अगर आपने चला को subscribe कर रहा है तो सारी information आपको मिलती रहेगी time to time कोई issue यहाँ पर नहीं है तो अभी के लिए information यही है कि इतने भी professional courses अब वो आपना से orientation program अटेंड करें वहाँ पर उनको सारी information मिल जाएगी लेकिन जो traditional courses है उनकी classes और books जो है वो most वहले बीस दिसमबर का आपको information आएगी यह हो सकता है यह December का end भी लग जाए और कोई आपकी query हो किसी यह topic आपको वीडियो चीए तो आप comment सकते में लिख सकते हैं for the time being that's the end of the video thank you